नमस्कार प्रिय विद्यार्थियों, योग प्रशिक्षण कोर्स भाग 36 के अंदर आप सबका हार्दिक अभिनंदन है। और आज का जो विषय है वह है चक्रासन। चक्रासन को हम समझेंगे, ये कैसे किया जाता है, इसका विधि सहित हम इसको जानेंगे। आसन, चक्रासन का शब्दार्थ एवं नामकरण। चक्र का अर्थ होता है पहिया। इसमें शरीर की मुद्रा पहिए के समान हो जाती है, अतः इसे चक्रासन कहते हैं। आप देख रहे होंगे चित्र में ये गोल गोल व्हील की आकृति इसमें बन जाती है, इसी के कारण इसे चक्रासन की नाम, चक्रासन की श्रेणी में इसे लिया जाता है, चक्रासन नाम इसको दिया गया है। नाम इसका देखें तो संस्कृत में चक्रासनम, हिंदी में चक्रासन, पहिया आसन और अंग्रेजी में व्हील पोज के नाम से इसे जाना जाता है। और आसन क्रम, ये दो प्रकार के हम इसको हम कर सकते हैं करने के लिए। तो पहला क्रम आप देखेंगे, सर्वप्रथम पीठ के बल लेट जाएंगे भूमि के ऊपर, एक सीध में सीधे होकर के लेट जाना है। फिर पाँव को मोड़कर, अपने दोनों पाँव को मोड़कर नितंब प्रदेश के पास स्थापित करना है। अपने पाँव को मोड़ के नज़दीक ले आना है। उसके बाद दोनों हाथों को कोहनियों से मोड़कर, दोनों हाथों से कोहनियों से मोड़कर कानों के पास इस तरह से रखें ताकि अंगुलियां, जो अंगुलियां हैं उनका रुख जो है बाहर की ओर होना चाहिए। इस तरह से वह आपको अंदर की ओर मोड़ करके रखना है। तत्पश्चात पूरक करते हुए, तत्पश्चात पूरक करते हुए हाथों और कंधों व पाँवों के बल से शरीर को ऊपर की ओर उठाएं। ऊपर की ओर आपने उठाना है, धीरे धीरे श्वास भरते हुए एक साथ आपने ऊपर उठा लेना है। पूर्ण स्थिति प्राप्त हो जाने पर धीरे धीरे श्वास आपने छोड़ देना है। नए जो अभ्यासी हैं वो अंतिम स्थिति में धीमी धीमी गति से पूरक और रेचक यानी श्वास लेना और छोड़ना, ये दोनों काम करते रहेंगे, परंतु अभ्यासी जो कुंभक नहीं लगाएंगे, श्वास रोकेंगे नहीं, इस बात का ध्यान रखेंगे। उसी क्रम से रेचक करते हुए, जिस तरह से हम गए उसी क्रम से रेचक श्वास छोड़ते हुए धीमी गति से सामान्य स्थिति में आ जाएं।
अब आप देखेंगे आसन का क्रम प्रकार दो। ये थोड़ा सा जब हम उसको पूर्णतया जब सीख जाते हैं, प्रकार एक को अच्छे भली भांति करना जान जाते हैं, तब हम दो प्रकार इस तरह से भी कर सकते हैं। विधि इसका अलग है। सर्वप्रथम अपने स्थान पर शिथिल दंडासन में खड़े हो जाएं, यानी अपने स्थान पर खड़े हो जाना है शिथिल दंडासन में। खड़े होने के बाद पाँव के मध्य दो से तीन फीट का अंतर लें। पाँव में अंतर ले लिया आपने। उसके बाद श्वास भरते हुए धीरे धीरे हाथों को सामने की ओर से ऊपर उठाएंगे। श्वास भरते उठा लेना है। आंतरिक कुंभक, श्वास अंदर रोक लेना है और कटी प्रदेश से मोड़ते हुए, कमर से पीछे की ओर मोड़ते हुए धीरे धीरे जाते हुए भूमि पर हाथों को स्पर्श कराना है। यानी इसमें लेट करके अभ्यास आपको नहीं करना, खड़े होकर के पीछे की ओर जाते हुए और बहुत धीमी सावधानी से आपने पीछे जा कर के भूमि पर हाथों को रखना है। उसके बाद धीमी गति से रेचक यानी श्वास आप छोड़ देंगे अथवा कुंभक में ही रह सकते हैं। शरीर का संपूर्ण भार जो होता है हमारा, वो मध्यस्थ यानी बीचों बीच रहे, यानी हाथों व पाँव पर समान रूप से बना रहे। एक तरफा पाँव की तरफ ज़्यादा झुकना नहीं आगे की ओर, न पीछे की ओर हाथों की तरफ नहीं झुकना। हाथों की कोहनियाँ आपने सीधी कर देनी, मध्यस्थ नाभि सेंटर रहे, इस तरह से आपने अपने शरीर को बनाना है। पूरक श्वास भरते हुए फिर धीरे धीरे बिना झटका दिए वापस सामान्य स्थिति में आते हैं। वहीं से हम उल्टा वापस उठेंगे ऊपर भूमि से, न कि नीचे लेटेंगे। वापस आना है। काल अवधि हम देखें तो 10 सेकंड से 30 सेकंड तक अथवा स्व क्षमता के अनुसार आप रोक सकते हैं। इस बात को आपने ध्यान रखना है। आसन का चित्र देख रहे हैं आप, इस तरह से आपको आसन की आकृति बनानी है। आसन करते समय एड़ी पंजे आपके मिले हुए हैं, देखो दोनों हाथों का रुख जितना पाँव में अंतर वैसे ही आपने चित्र अपना बनाना है। प्रभाव आप देखेंगे, शारीरिक प्रभाव। शारीरिक प्रभाव में सबसे पहले आता है मेरुदंड में लचीलापन आता है। आप देख रहे हैं लचीलापन आएगा तभी आप चक्रासन कर पाएंगे। मेरुदंड में लचीलापन आता है जिसके परिणाम स्वरूप क्या होता है, शरीर में रक्त संचार उत्तम कार्य में से कार्य करता है, रक्त संचार ठीक हो जाएगा। और हाथ, पैर, मणिबंध, आपकी भुज जो रिस्ट ज्वाइंट है, स्कंद कंधे हैं, पृष्ठ प्रदेश कमर है आपका, पूरी मांसपेशियां, जांग आदि समस्त अंगों की मांसपेशियों में हड्डियों व शक्ति का संचार होने लगता है इनमें।
इनमें सब का अच्छे से पूर्णतया ये कार्य करते हैं, इनमें सब में बल आने लगता है। फेफड़ों के प्रसारण, फेफड़े जब फैलते हैं, जब चक्रासन करते हैं तो उनकी श्वसन क्षमता में वृद्धि होती है, तो श्वास लेने की क्षमता वह बढ़ जाती है। पसलियों की ताकत बढ़ने के साथ साथ आपकी पसलियां जो हैं उनकी ताकत बढ़ने के साथ साथ वक्षस्थल चौड़ा व कद वृद्धि में सहायक है। आपका वक्षस्थल चौड़ा होता है और हाइट को भी ये बढ़ाता है। अंतिम हृदय में रक्त संचार का कार्य उचित होने लगता है। हृदय में रक्त का प्रवाह भी ठीक हो जाता है, इसलिए यह आसन अपने आप में बहुत ही महत्वपूर्ण हो गया। शरीर की जीवनी शक्ति बढ़ती है क्योंकि आपके फेफड़ों का विस्तार हो रहा है, प्राण शक्ति आप में बढ़ेगी तो जीवनी शक्ति, वाइटल फोर्स आपका बढ़ेगा और साधक दीर्घ काल पर्यंत स्वस्थ व निरोग रहता है इसके अभ्यास से। स्त्रियों के आंतरिक अवयवों को सुदृढ़ बनाना, बनाकर प्रजनन अंगों को भी शक्ति प्रदान करता है। आप ये पूरा स्वाधिष्ठान चक्र को भी ये प्रभावित कर रहा है, इसलिए स्वाधिष्ठान चक्र के साथ साथ देख रहे हैं स्त्रियों के आंतरिक अवयवों को भी ये सुव्यवस्थित करेगा। उदर वायु विकारों को समन कर, उदर के पेट के विकारों का समन कर शरीर का अतिरिक्त मोटापा भी कम करता है। जब पूरा खिंचाव आएगा पेट की अतिरिक्त चर्बी भी इससे कम होती है। यकृत यानी लीवर, प्लीहा, स्प्लीन को सुदृढ़ बनाता है, यानी सूर्य और चंद्र के स्थान जो हैं उनको भी ये ठीक करता है, जिससे भूख प्यास का संतुलित होना, पाचन तंत्र का ठीक होकर कार्य करना, नाभि न डिगना और अपच यानी पचना ठीक नहीं, अपच, अजीर्णता, खाना ही अभी पूर्णतया पच नहीं रहा, अजीर्णता, लंबे समय तक पेट में पड़ा रहना, सड़ता रहना, अजीर्णता, कोष्ठबद्धता, फिर आपकी कब्ज हो जाना, आमवात की स्थिति आदि जैसे समस्त रोगों का ये नाश करता है। पूर्णतया आपके पेट के ऊपर कमर का ऐसा कोई स्थान नहीं रहता जिसकी मांसपेशियों में इसके अभ्यास के साथ हाथों से लेके पाँव की उंगलियों तक, पूरा सिर से चोटी तक का पूरा इसमें प्रभावित होता है शरीर। चक्रासन अपने आप में बहुत ही प्रभावशाली आसन है। मुखमंडल के सभी अवयव यानी जो अंग हैं, ऑर्गन्स हैं, वो उत्तम कार्य करने में सक्षम हो बनते हैं तथा चेहरे पर ओज एवं कांति का विस्तार होने लगता है। जब आप चक्रासन करते हैं तो चेहरे के पूरे मंडल पर आभा बढ़ती है, उन पर प्रभाव आता है। इस तरह से आपने देखा शारीरिक बहुत सारे प्रभाव है। अब आप समझिए मानसिक स्तर पर इसका क्या प्रभाव है। मनोविकारों को शांत कर, मनोविकारों को शांत कर चित्त को एकाग्र बनाता है ये, और कल्पना शक्ति को बढ़ाने में सर्वोत्तम अभ्यास है। जितना मैंने आ, कहा पहले भी, जितना आपका कमर फ्लेक्सिबल होगा, आपकी इमेजिनेशन, कल्पना शक्ति भी उतनी ही अच्छी स्वस्थ रहती है। ये इसके साथ है। आध्यात्मिक स्तर की बात करें तो सात्विकता को बढ़ाकर अविद्या का नाश करता है। जैसे जैसे हम हमारा अभ्यास बढ़ेगा, आपका रीढ़ की हड्डी ठीक होगा, तो सात्विकता चित्त का स्वभाव है, सत्व प्रधान है चित्त, तो इसमें राजसिक तामसिकता का जो आ, क्रम है, उनका गुण है, वो कम होने लगता है और सत्व गुण बढ़ता है। जब सत्व बढ़ता है योगाभ्यास के माध्यम से तो अच्छा और बुरे में वह निर्णय ले पाता है। ये आध्यात्मिक दुख की दृष्टि से ये अविद्या का नाश कर और ईश्वर प्राप्ति के लिए अपने को सज करता है। शक्ति का ऊर्ध्वरोहण कर अपनी शक्तियों का जो पतन कर रहा है उसको ऊर्ध्वरोहण कर चैतन्य केंद्रों व सुषुम्ना नाड़ी का जागरण करता है। अपना ब्रह्मरंध्र है, विष्णु ग्रंथि है, आपका रुद्र ग्रंथि, इन तीनों ग्रंथियों का वह धीरे धीरे भेदन करता हुआ और अपने ईश्वर को प्राप्त करता है। सुषुम्ना नाड़ी का जागरण इसके आसन से अभ्यास होता है। समस्त चक्रों को ये प्रभावित करने वाला आसन है। मांसपेशियों पर प्रभाव आप देख सकते हैं। पूरा कमर, पूरी मांसपेशियां पेट की, आपकी अपर पार्ट की, लोअर पार्ट की, वक्ष स्थलों की, बाजू, थाइज, इतने सभी अंगों पर इसका विशेष प्रभाव पड़ता है। यहाँ तक हाथों की कलाइयों का भी इसमें प्रभाव रहता है। तो इन सब को आप देख सकते हैं मांसपेशियों पर इसका प्रभाव। चक्रों पर प्रभाव देखिए। मूलाधार चक्र सबसे पहले, स्वाधिष्ठान चक्र जब आता है, विशुद्धि चक्र है, विशुद्ध चक्र, गर्दन विशेष रूप से इसमें खिंचाव में आएगी, और नाभि है चाहे आपका वक्षस्थल है, उनसे अपेक्षा ज़्यादा विशुद्ध चक्र है, गर्दन पर खिंचाव ज़्यादा इसमें लगेगा। मूलाधार चक्र, स्वाधिष्ठान चक्र पर इसका खिंचाव रहता है। इस तरह इन तीनों चक्रों का इस आसन के माध्यम से प्रभावित होता है। और यहाँ तक देखें मणिपुर भी है, अनाहत, ये पांचों चक्र जो हैं हमारी रीढ़ की हड्डी पर बने हुए होते हैं, उन पांचों चक्रों को ये आसन प्रभावित करता है। और ये अपने आप में समस्त चक्रों को जागरण के लिए है। ग्रंथियां देखें तो अधिवृक्क ग्रंथि है, जनन ग्रंथि है, और ये दोनों हैं शुक्र ग्रंथि है। इन तीनों ग्रंथियों को ये प्रभावित करता है। और यहाँ साथ ही साथ आप देखें वटु परावटु आपकी गर्दन की जो और थायराइड पैराथायराइड ग्रंथियां हैं उनको भी ये प्रभावित करता है। इसमें कोई दो राय नहीं, गर्दन का अभ्यास हुआ ये।
आसन से पहले हम क्या करें इसको भी आप जान लीजिए। पहला है अर्ध चक्रासन। चित्र को समझते हुए देखना है ताकि शब्द आसन के नाम के साथ चित्र मस्तिष्क में आपको आना चाहिए, इसीलिए बार-बार आपको चित्रों को ये दोहराया जाता है, चित्र के सहित आपको नाम बताए जाते हैं। अर्ध चक्रासन चित्र आप देखा, ऐसे आपको ये करना है। अर्ध कटी संचालन, पहले अर्ध चक्रासन है, अर्ध कटी संचालन आसन जो होता है कमर को चलाना, कटी संचालन आसन है कमर को चलाना। और सेतु बंद आसन कमर को बीच में से उठाना, भुजंग आसन है, सरल धनुरासन है, इन सब को देखना है। भुजंग आसन आपको देख रहे होंगे, सरल धनुरासन है और सॉरी सरल चक्रासन है, ये आपका सरल चक्रासन है। सामान्यतः ये आपको पहले कर लेना है, चाहे सेतु बंद है कमर के लिए। इन सब को आपने पहले कमर की फ्लेक्सिबिलिटी बना लेना है, तब जाकर के ये चक्रासन अच्छे से आप कर पाएंगे। आसन के बाद क्या करना, कटी संचालन क्रिया, कमर को आपने घुमाना है। जैसे आप देख रहे हो चित्र में, पहले अपर स्ट्रेचिंग किया, दाएं बाएं ट्विस्टिंग देना, दाएं बाएं आपने ट्विस्ट करना, इस तरह से कटी संचालन क्रिया आपको करनी है। पादांगुष्ठासन, आगे झुकना, फॉरवर्ड बेंडिंग, क्योंकि बैकवर्ड बेंडिंग आपने अच्छे से किया तो इसलिए फॉरवर्ड बेंडिंग भी करना। पवन मुक्तासन, पवन मुक्तासन के अंदर आपने जाना है, आगे की ओर झुकना हो गया। अंतिम आता है हलासन। हलासन के अंदर भी जाने से आपका चक्रासन का जो अभ्यास है वो बैलेंस में आएगा। इस तरह से आपने सभी आसनों को करना। सावधानियों में पित्ताधिक्य, यानी आपको एसिडिटी ज़्यादा बन रहा है, आपका पेप्टिक अल्सर है, स्टमक अल्सर है, ऐसी स्थिति में आप इसको नहीं करेंगे, क्योंकि गुचल की उल्टी वमन वापस हो सकता है, पेट पर प्रेशर पड़ता है इससे। वृषण रोग, पेट में सूजन आई हुई है, पेट वृषण रोग है, आपका अंडकोश से संबंधित कोई रोग बना हुआ है, या पेट में सूजन है, गर्भावस्था है, कमर में बहुत ज़्यादा पृष्ठ वेदना है, मेरुदंड की कोई भी अस्वस्थता है, कमर का रीढ़ की हड्डी से संबंधित कोई भी प्रॉब्लम क्यों ना हो, आपको समस्या क्यों ना हो, ग्रीवा कशेरुका यानी आपकी सर्वाइकल स्पॉन्डोलाइटिस, ग्रीवा आपकी गर्दन नेक कोई का भी कोई इशू हो, पेन हो, तथा संधिवात गठिया के रोगी भी इसे आसन का, इस आसन का अभ्यास नहीं करें। यदि आप करेंगे तो आपको परेशानी होगी, इसलिए ये आसन करते समय इन सावधानियों का ध्यान रखना चाहिए। उच्च रक्तचाप जिनको है, हृदय रोगी जो है, चक्कर आने व नेत्र दोष आदि में ये वर्जित माना जाता है, ये खिंचाव इससे पड़ता है।
विशेष बातें ये है, आसन के प्रारंभ में जब आसन आप शुरू करते हैं और अंत में शीघ्रता जरा भी न करें। जल्दबाजी आसनों में मना है। जल्दबाजी किसका काम है? असुरों का, राक्षसों का काम होता है जल्दबाजी। देवता जो होते हैं वो शांत भाव से, धैर्य से, से अपना अभ्यास करते हैं। शीघ्रता नहीं है, शीघ्रता राक्षसों का काम होता है। ये जो अभ्यास आप करते हैं इसमें सत्व की वृद्धि होती है, देवत्व को आप प्राप्त करते हैं, देवीय संपदा को प्राप्त करते हैं। तो इसलिए हमें अभ्यास करते समय जल्दबाजी बिल्कुल नहीं करना, समय का ध्यान और समय के साथ आपने चलना है। सिर को हाथों के मध्य में रखें, ऐसा ना हो गर्दन पीछे की ओर खींच के रखो, ऊपर देख रहे हो आगे और नीचे ज़्यादा गर्दन नहीं करना। हाथों के मध्यस्थ यानी आपके कान बाजू के स्पर्श रहे, मध्य बीचों बीच रखना, भुजाओं के कान स्पर्श हो सकते हैं। पाँव और हाथों के जो अंतर है बीच में, ये समान रूप से रहना चाहिए, कम ज़्यादा ना हो। जितना अंतर हाथों में है उतना ही अंतर पाँव में होना चाहिए। इस बात का भी विशेष ध्यान रखना। कहीं कहीं एड़ियाँ मिला लेते हैं, पंजे खुले हुए हैं, कहीं कहीं एड़ियाँ उठा करके पंजों पर आगे भाग रहे हैं, आगे भाग रहे हैं, हाथ नज़दीक आ गए और गर्दन बहुत पीछे रह गई। तो ये इससे बैलेंस बिगड़ता है। पूरा हमारा झुकाव आगे पाँव पर चला गया, कभी झुकाव पूरा हाथों पर पीछे आ गया। ये सब जल्दबाजी के लक्षण होते हैं। जल्दबाजी न करते हुए क्रम से जाएं, एक स्टेप टू स्टेप जाएंगे तो आपका आसन सही बनेगा। तो इसी के साथ जो आपका ये अभ्यास प्रैक्टिकल का जो है, ये थ्योरी का कंप्लीट हुआ है। अब आगे हम इसी के वीडियो हम देखेंगे। अभी चक्रासन का वीडियो देखें। चक्रासन के लिए आपने अपने समस्थिति में आए, सीधे लेट गए और एक एक करके दोनों हाथों को पीछे रखेंगे। लंबी गहरी श्वास लिया, कमर गर्दन सीधा किया, फिर एक एक पाँव को उठा करके दाएं बाएं रख लेना, यानी कंधों के समान आपने अंतर ले लेना है। फिर एक एक करके दोनों पाँव को अपने नितंबों के पास में लेकर के आएंगे, बिल्कुल नज़दीक लेकर आ जाएं, हाथों को अंदर अंदर की तरफ करके और श्वास भरते हुए, देखो बिल्कुल देखते जाइए, श्वास भरते हुए यहाँ से एक साथ उठेंगे। बिल्कुल चाहें तो अपनी गर्दन नीचे भूमि पर रखें, हाथों को थोड़ा और व्यवस्थित करें, नहीं तो आप एक साथ भी उठ सकते हैं। श्वास भरते हुए उठ जाइए ऊपर, पूरा कमर खींच दीजिए। आपके हाथों में पाँव में अंतर बिल्कुल समान है, गर्दन आपके बीचों बीच। फिर चाहें तो यहीं से धीरे धीरे आगे और बढ़िए और आगे जाइए, धीरे धीरे आगे जा कर के अंतिम में आपने रुक जाना।
एक पूर्ण और चक्रासन की स्थिति बन रही है। आप बीच में आप नज़र करिए, ये आपका चक्कर व्हील की आकृति नज़र आ रही है। अंतिम स्थिति में श्वास प्रश्वास सामान्य, धीमी धीमी गति से श्वास लेना है, जल्दबाजी नहीं करना। फिर जिस तरह से पीछे गए वापस आराम से एक एक करके हाथ पीछे लेके आओ और यहीं से धीरे धीरे आराम से नीचे आइए। श्वास छोड़ते हुए कंधों पर ध्यान दें, बाजुएं ध्यान रखें, आराम से कमर भूमि पर रखिए और एक एक करके दोनों पाँव को विश्राम दे देंगे। चक्रासन अपने आप में बहुत ही अच्छा आसन है, पूरी कमर का व्यायाम होता है इसका और रीढ़ की हड्डी इससे फ्लेक्सिबल रहती है, वो हम सबने पहले जाना है। करना कैसे वो आपको देखा भी वीडियो के माध्यम से, और करते समय जल्दबाजी बिल्कुल नहीं करनी, धीरे धीरे करना। अंतिम में शवासन के रूप में दो चार पाँच गहरी श्वास जरूर लेना है। अभी हम चक्रासन की कुछ विशेष बातों को समझेंगे। चक्रासन कैसे किया जाता है और कहाँ हमारी अक्सर गलतियाँ होती हैं। सबसे पहले आप शिथिल दंडासन में एक सम्यक स्थिति में आपने लेटना है। वही बात आपको अच्छे से लेट लेना है, कहीं कमर गर्दन टेढ़ा मेढ़ा ना हो, भूमि समान रूप से समान रहे। उसके बाद क्या करना, आपने दोनों हाथों को पीछे की ओर फैला देना। जब आप सरल चक्रासन कर रहे हैं तो आपको दोनों हाथों को पीछे फैलाना, कितना फैलाना, जितने आपके कंधों में अंतर। इस बात को यहाँ से अब नोटिस करना शुरू करना है। हाथों में अंतर जितना है कंधों में, उतना हाथों में अंतर लेना, उतना ही अंतर आपने पाँव में लेना। ये पहला स्टेप आपका। यदि आपने यहाँ गलती कर दी तो समझिए आगे का चक्रासन आपका गलत हो जाएगा। ठीक इतना जब आप काम सही से कर लेंगे तो फिर हमारा अगला स्टेप आता है तीसरा नंबर का। उसमें अपने एक पैर को फोल्ड करेंगे। सबसे पहले आपने एक पाँव को फोल्ड करके जितना हो सके नितंब प्रदेश के बिल्कुल नज़दीक चिपका लेना है। जहां आपका नितंब प्रदेश है उसको बिल्कुल मूल में एडी को चिपका लेना है, नज़दीक नहीं लाना, अंतर बाकी बिगड़ेगा नहीं। इसलिए क्रम से जाते हैं हम ताकि हमें गलती ना हो। इस तरह से चिपकाना फिर दोनों पाँवों को अपनी एड़ियों को कि बिल्कुल समान हो जाए। अंतर आपका बरकरार अभी बना हुआ है, घुटनों में भी अंतर है अभी, पर आगे पीछे नहीं है, इस बात का ध्यान देना। हाथों को भी छेड़ा नहीं आपने, हाथों में अंतर पूरा है। फिर अगला स्टेप जब बनेगा तो दोनों हाथों को अंदर पंजो जो अपने हाथों की उंगलियां हैं वो अंदर की ओर करते हुए, रुख अंदर की ओर करते हुए आपने बिल्कुल अपने कानों के आसपास या कंधों के नज़दीक यथासंभव कंधों के पास ला करके उसको लेकर आ जाना है। अब क्या करना, यहीं से आप क्या श्वास भरते हुए कमर को उठाने की कोशिश करते हैं। जो नए हैं वो एक साथ नहीं उठ पाएंगे, तो उनको इतना उठना कि थोड़ा उठने के बाद आपकी गर्दन जो है ये भूमि पर स्पर्श करेगी, गर्दन भूमि पर स्पर्श कर देगी, और जिससे थोड़ा सा आप हल्का सा सहारा ले सकते हैं। हाथों को वजन छोड़ना नहीं, हाथों का सहारा बना रहेगा। फिर क्या करना, यहीं से श्वास दोबारा से भरते हुए एक साथ ऊपर उठेंगे, एक साथ उठेंगे। हाथों में अंतर चेक करिए, अभी हाथों में समान है, पाँव में समान अंतर है, और पूरा वजन घुटनों से ताकत देना पीछे की ओर, पीछे की ओर ताकत देना, नहीं तो घुटने आगे झुकेंगे। घुटने से पीछे की ओर ताकत देना है और पीछे धकेलना। गर्दन अपने हाथों के बीचों बीच रखना, ऐसा नहीं कि गर्दन हम आगे बढ़ा रहे हैं। ये अक्सर होता है, गर्दन आगे बढ़ाते हैं, घुटने आगे चले जाते हैं धरती की ओर और एड़ियां उठा लेते हैं। यहाँ बहुत सारी गलतियाँ होती है अंतिम स्थिति में, और एक बड़ा गलती होता है कोहनियाँ मोड़ी रखते हैं। जब ये सब काम पूर्ण होंगे फिर हमारा आगे का स्टेप बढ़ता है। ये हुआ लेट करके अभ्यास। यदि आप चाहते हैं खड़े होकर के हम आसन करें यही, तो उसके लिए शर्त ये है कि आपको अपने हाथों को थोड़ा आगे स्टेप टू स्टेप लेके जाना, हमने थोड़ा आगे बढ़ना। पहले दाएं हाथ को आगे बढ़ाना, दूसरे हाथ को वहीं रखना, जैसे हम चाल चलते हैं, या अंगुलियों से थोड़ा चल सकते हैं, पर जितना है एक एक से चलना। ये बिल्कुल पाँव की सीध में रहेगा, जो ये स्टेप है बिल्कुल पाँव की सीध में, आगे पीछे नहीं हो रहा। फिर दूसरा क्रम जाएगा वो भी उसके बराबर, फिर यहाँ आकर के दोनों हाथ समान रूप से हो जाएंगे, एक साथ एड़ियाँ, यहाँ से फिर वापस पीछे की ओर धकेलना, बीचों बीच आपका पूरा ध्यान नाभि के ऊपर, कमर पर आपका, और गर्दन बीचों बीच। देखो ये आसन है। और जब ऐसा आपका बन जाए, यानी एड़ी और पाँव की अंगुलियों के बीच में मान लीजिए डेढ़ फीट का अंतर कम रहे, डेढ़ से दो फीट का अंतर यदि कम रहता है, तो आप समझ सकते हैं कि खड़े होकर के आप ये आसन कर सकते हैं सहजता से, तो प्रॉब्लम नहीं। यदि इससे बहुत ज़्यादा कम है तो खड़े होकर आप ये, अ, काम नहीं करना, लेट कर ही चक्रासन का अभ्यास करना है, किसी को सजेस्ट नहीं करना। घुटने आपके दूर ना हो, ऐसी स्थिति जब हम हाथ नज़दीक लाते हैं तो घुटने हमारे अक्सर फट जाते हैं, दूर हो जाते हैं, पंजे खुल जाते हैं, बाहर की तरफ फैल जाते हैं। ऐसा नहीं होने देना, चाहे वो आपका आसन कम क्यों ना हो, पर बिगड़ना नहीं देना पोस्चर को।
इसी क्रम से जैसे हम गए थे वैसे ही स्टेप टू स्टेप वापस आएंगे। ये एक एक स्टेप आपको इसलिए दिखाया जाता है कि कहीं आप गलती न करें। मेरी तरफ से ये पूरा कोशिश होता है कि आपको बारीकी से समझाऊं, एक एक करके समझाऊं और धीरे धीरे। और ये रिकॉर्डिंग भी इसलिए किया जाता है बाद में ताकि हम करते समय अच्छे से बोल नहीं पाते, और इसलिए फ़ोटो सेशन करके जोड़ करके एक एक करके आपको बताया जा रहा है। तो आप अच्छा सीखिए, यही हमारी शुभकामनाएं हैं। और घुटने ऐसे ही क्रम से धीरे धीरे वापस आना जिस क्रम से आप चाहते हैं वापस आना है, और अंतिम में शवासन में विश्राम लेना। इसी के साथ आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।